अगारो का वेजी टेबल चॉपर तो यह बड़ाई सुन्दर सा एंडल थोड़ा सन स्टाइलिस स्वीक सा दिखने वाला एक वेजी टेबल चॉपर है एंड इसके बारे में डीटेल में मैं सारी जो इसके इंफर्मेशन है वो आपको दोंगी अगर वीडियो स्टाट करने से पहले एक रिक्वेस्ट अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब दा चैनल और अगर वीडियो इंफर्मेशन लगे तो प्लीज लाइक ता वीडियो तो अब जल्दी से इसके जो पार्ट्स हैं उसके बारे में मैं आपके साथ शेयर करती हूँ सबसे पहले तो आजाता है उपर की और इसकी जो मेन बॉड़ी है सो मोटर तो यहां पर ब्रेंडिंग हुई हुई है और ब्लैक कलर की है और उपर की और यहां पर एक आजाता है बिग स्विच तो पूरे का पूरा यह एक स्विच है तो हम इसे प्रेस करेंगे तो यह ओन हो जाएगा ये वाला पार्ट जो है separate है separate इसलिए है कि अगर हमने इसे wash करना है तो इसे separate कर लेना है क्योंकि इसके अंदर motor है तो पानी इसमें नहीं जाना चाहिए इसे हमने wash नहीं करना इसके साथ आजाती है काफी लंबी cord तो easily अगर आपका plug थोड़ी दूर भी है तो जाएगा अच्छे से and next जो हमारा main container है और ये जो container की main जो बात है वो ये है कि ये transparent है और PC material से बना हुआ है और इसके अंदर आजाते हैं twin blades तो इसमें twin blades हैं यहाँ पे हमें blades जो है safety guard भी दिये गए हैं जो हमें use करने से पहले इसे remove करना है अगर हम use नहीं कर रहे हैं तो हम इसे वापस से लगा कर भी रख सकते हैं तो blades इसके काफी ज़्यादा sharp है ओके सो ऐसे ये चार guard इसके उपर लगे हुए थे blades इसके बहुत ज़्यादा sharp है चार इसमें blades है and ये removal हैं तो अगर हम इसे wash करना है या फिर vegetable chop करके ऐसी हमें use करना है इसमें ही तो वो काफी easy हो जाता है इसे हम remove कर सकते हैं और इस वाला जो jar है ये 500 ml इसके quantity है और इसके नीचे ये anti slip जो है rubber लगी हुई है एक rim है इसका तो अगर हम नीचे यहाँ पे platform पे रखते हैं तो ये ऐसे slide नहीं होता तो ये पूरा stick हो जाता है तो rubber के कारण ये slip नहीं होता एंड उसके बाद आ जाता है तो हमें blades को पहले इसे ऐसे लगाना होता है fit हो गई fit करना बहुत easy and simple है उसके बाद एक इसका lid है तो हमें ऐसे lid को लगा देना है and then हमने इसमें अपनी जो भी vegetable आपको chop करनी है तो ये थोड़ा सा मोटा भी आप chop करना चाहें तो वैसे भी कर देता है medium chop भी करता है और fine chopping भी ये करता है हाँ अगर एक बाद ध्यार रखें because ये chopper है तो इसमें वो नहीं होगा कि आप चटनी या पेस्ट बना सकेंगे किसी चीज़ का नो पेस्ट नहीं बनाएगा ये chopping के काम ही आता है okay so इसके उपर हमें इसके जो body है ऐसे attach कर लेगी है then हमने plug-in करके तो इसमें vegetables chopped हो जाएंगे तो इसके powerful motor है 400W के product पे आती है एक साल की warranty और साथ में आता है इसका manual तो अगर कुछ भी आपको like पता ना चले इसके बारे में तो पूरा अंदर detail में सब कुछ दिया गया है अंदर विड diagram तो आप इसे एक बार read कर लें यूज करने से पहले and अब मैं आपको इसमें onion इसमें चॉप करके लिखाती हूं कि यह कैसी मतलब कितना जो fine chopping है वो कर सकता है ओके तो मैंने यहां पे अनियन ले लिया है onion को मैंने थोड़ा मोटा मोटा ऐसे काट लिया है तो best है कि आप ऐसे बड़े-बड़े pieces में काट के ही इसे यूज करें यूज करने से पहले अच्छे से इसे wash कर लिए और फिर ही इसमें आप यूज करना इसे start करें और मैंने इसमें two medium size के onion अब डाल दिये हैं अब मैं इसे chop करने वाली हूँ ओके तो मैंने इसे set कर लिया अब मैं plug one करती है ओके तो अब हमें क्या करना है इसमें ज़्यादा कोई buttons वगेरा या setting नहीं है simple एक button है हमें इसे ही press करना है तो ये work करना start कर देगा ओके टॉप से हमें इसे press करना है ओके बस इसमें literally एक दो second ही लगें तो इतनी fine chopping हो गई है तो अब हम इससे ज़्यादा इससे fine chop करते हैं okay तो इसका जो working है बहुत ही ज़्यादा मुझे smooth लगा ऐसे noisy नहीं है ज़्यादा और अब मैं दिखाती हूँ कि इसमें जो chopping है वो कितनी fine हुई okay so this is the texture तो काफी ज़्यादा fine chopping इसमें हो गई है बिल्कुल ही बारीक तो अगर आप थोड़ा सा like मोटा रखना चाहते हो प्यास तो आप थोड़ा कम like एक second जा दो second के लिए ही इसे चला सकते हो तो चार पार सेकिंड में यह इतना जादा fine chopping कर देता है तो इस परड़क्ट में आप कोई भी वेजीटेबल हो टमेटो अनियन कैप्सिकम कैरेट कुछ भी आप चॉप एजी ली कर सकते हो तो बहुत ही एक अच्छा परड़क्ट है मुझे यह अच्छा लगा इसकी जो वर्किंग है ना बहुत ही जादा लाइक स्मूध है वैसे जैसे मारे मिकसर नहीं एक खटकटपड मलब काव यह जादा सांड करते हैं तो वैसा नहीं है काफी जादा स्मूध एक्सपिरियंस है इसका मुझे बहुत ही अच्छा लगा और यह हमारे काउंटर टॉप पे पढ़ा हूँ अभी काफी स्टाइलिश लगेगा तो ब्लैक फिनिश है नीचे ट्रांस्पेरेंट इसकी बोड़ी बहुत ही अच्छा लगा मुझे ओबरॉल एंड इसका रोज ही उस करने वाली हूँ हम तो बहुत ही अलव सीरिटली हमें क्या इसकी और तारीफ क्या करूंगी आप बोलोगे की वैसे ही कह रही हूँ बर नहीं एक्च्छल में मुझे इसका एक्सपिरियंस बहुत ही जादा अच्छा लगा तो आज की वीडियो में इतना ही अगर अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें मैं आपको मिलूगी नेक्स्ट वीडियो में किसी और परड़क्त रिव्यू के साथ तिल दन बाबाई